इस समय आपकी जिन्दगी में सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण चीज क्या है? आप अभी जिन्दा है, है न? वो सब तो ठीक है सद्गुरू, पर मेरे पास हजार के नोटों का एक बंडल है सद्गुरू, और मुझे पता नहीं मैं कहा जाओ ठीक है, अभी वो भी महत्वपूर्ण है, लेकिन इस वक्त सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण चीज क्या है? आप अभी जिन्दा हैं, है की नहीं? चुकि आप जिन्दा हैं, आपका परिवार महत्वपून बन गया है, आपका पैसा महत्वपून बन गया है, आपका देश महत्वपून बन गया है, और भी कई सारी चीजें महत्वपून बन गई हैं, सिर्फ इसलिए क्योंकि अभी आप जिन्दा हैं, और यही सबसे आप जानते होंगे कि हर रोज इस ग्रह पर करीब धाई लाख लोगों की मौत हो जाती है धाई लाख लोगों की मौत हो गई, लेकिन आपकी नहीं होई कल सुबह आप जाग गए, चेक कीजिए क्या मैं जिन्दा हूँ? अगर आप जिन्दा हैं, तो क्या आप खुद को एक बड़ी सी मुस्कान देंगे? अगर आप जिन्दा हैं, अगर नहीं, तो मैं आपको रहने दूँगा क्या आप खुद को एक बड़ी सी मुस्कान देंगे? अगर आप जिन्दा हैं तो और अगर धाई लाख लोगों की मौत हुई तो कम से कम 20 से 30 लाख लोगों ने अपने किसी प्रिय विक्टी को खो दिया तो आप उन 3-4 लोगों को चेक करें जो आपके लिए बहुत एहम है हर को याद जिन्दा है एक और बड़ी से मुस्कान इसके बाद आप समय देखें साड़े 11 बज रहें आप अभी भी जिन्दा है ये मत सोचिए कि ये एक मजाख है जो यहाँ टिक-टिक कर रही है वो घड़ी नहीं आपकी जिन्दगी है ये घड़ी टिक-टिक नहीं कर रही आपकी जिन्दगी टिक टिक कर रही है और आप बारा बज गए हैं आप अब भी जिन्दा हैं आपको मुझसे वादा करना होगा कि जब भी आप घड़ी देखेंगे आप खुद को एक बड़ी सी मुस्कान देंगे अगर आप जिन्दा हैं तो अगर आप मर चुके हैं तो आपको छूट है लेकिन सडकों पर इतने लोग तो ऐसे चलते हैं मानों वो अपनी कब्र के लिए अभ्यास कर रहे हैं चिन्ता मत कीजिए वो दिन भी आएगा मौत बहुत बहुत असरदार होती है इसके लिए अभ्यास की जरुरत नहीं है जब यह घटती है तो बूम सौ प्रतिशत घटती है कभी कोई बेसर तरीके से नहीं मरा लोग बेसर तरीके से जीते हैं लेकिन कोई बेसर तरीके से नहीं मरा तो क्या आप मुझसे यह वादा करेंगे जब भी आप घड़ी देखेंगे आप खुद को एक बड़ी से मुस्कान देंगे अभी भी जिन्दा हूँ आप नहीं जानते कि ये कैसे चल रहा है क्या आप सच में जानते क्या आपको पता है कि ये कैसे चल रहा है नहीं और बहुत से लोग जो आपके और मेरी तरह बिलकुल असली थे, और वो गायब हो जाते हैं. एकदम गायब, फिर वो कहीं नहीं दिखते हैं. अगर आप अपनी नश्वर्ता के बारे में कभी-कभी सोचते हैं, तो ये विचार आपको उदास कर देगा, आपको भैबीत कर देगा. अगर आप हर पल इसके साथ जीते हैं, तो ये आपको पूरी तरह से प्रसंद और जीवन्त बना देगा. क्योंकि केवल ये एक चीज, कि ये जीवन हमेशा के लिए नहीं है. ये केवल थोड़े समय के लिए ही है. और अब जितना अधिक प्रसंद होंगे, ये उतना ही छोटा होता जाएगा. अगर आप परमानंद में हैं, तो इसे गायब होने में देर नहीं लगेगी. तो अगर आप इसे लंबा खीचना चाते हैं, आपको खुद को बिल्कुल दुखी बनाना होगा. वरना इसे ओजहल होते देर नहीं लगेगी. अगर आपने इसके साथ समझोता कर लिया, अगर आप इस तरह जियें, कि आप हर खशन केवल एक और एक बात को ही सराहने लगें, कि आपके जीवन में सबसे एहम बात यही है, कि आप इस समय जिंदा हैं. जिन्दा होना, पूरी तरह से जिन्दा होना, सौ प्रतिशत जिन्दा होना ही सबसे एहम चीज है, क्योंकि अगर कोई चीज पूरी तरह से जिन्दा है, तब ही आप उससे कुछ खूबसूरत बना सकते हैं, मान लीजे आपके घर में एक छोटा सा पौधा है, या मान लीजे गर में एक आम का पेड़ है, वो कुछ इस तरह है, जो बस आपकी नकल कर रहा है. क्या आप इससे खूब सारी मिठास पा सकते हैं? नहीं, ये जबरदस तरीके से जिन्दा है. अब आप इससे मिठास की उमीद कर सकते हैं? किसी को भी जीवन ताम के पेड़ को ये सिखानी की ज़रूरत नहीं पढ़ती कि महरबानी करके मिठास दीजिए. ये अपने आप ही मिठास देगा, है ना? दुखी लोगों को सिखानी की ज़रूरत पढ़ती है. क्रिप्या प्रेम के साथ रहें, क्रिप्या लोगों के साथ अच्छे से पेश आएं, नम्रता से पेश आएं, ये करें, वो करें, ये सब करना ज़रूरी है, क्योंकि आप केवल आधे जिन्दा रह गए हैं. अगर आप जबरदस तरीके से जिन्दा होते, तो मानवी चेतना की प्रकृती है, कि वो मिठास का रस निकालती रहती है जीवन के हर क्षण में. हम नहीं जानते कि आप कौन से महान काम करेंगे या नहीं करेंगे. हम नहीं जानते कि आप माउंट एवरेस पर चड़ेंगे या नहीं. हम नहीं जानते कि आप Mr. Bold से तेज दोड़ेंगे या नहीं हम नहीं जानते कि आप दुनिया के सबसे अमीर आदमी या औरत बनेंगे या नहीं पर ये एक काम तो आपको खुद के लिए करना ही चाहिए इस एक चीज के आप हगदार है ये एक चीज पूरी सौफ प्रतिशत आपके हाथों में कि आप यहाँ एक आनंदित इंसान की तरह रह सकते हैं इतना तो हम में से हर एक के लिए संभव है हमारे आसपास की दुनिया को ठीक करने की हमारी क्षमता कई तरह की वास्तविक्ताओं पर निर्भर करती है हमारे जीवन में हम जो भी कर सकते हैं वो हम करेंगे या नहीं वो इसी के अनुसार तए होता है अगर आप अपने स्वभाव से ही आनंदित हैं यानि कि आपको दुख का कोई डर नहीं है जब आपको दुख का कोई डर नहीं रहता किवल तब ही आप पूरी गती से अपने जीवन में आगे बढ़ने का साहस करेंगे आप जो कुछ भी कर सकते हैं उसे करेंगे हमारे जीवन में अगर हम वो नहीं करते जो हम नहीं कर सकते हैं तो कोई बात नहीं लेकिन अगर हम वो नहीं करते हैं, जो हम कर सकते हैं, तो हमारा जीवन दुर्भाग्य पूर्ण होगा. ये मेरी इच्छा और आशिरवाद है, कि आप ऐसा एक दुर्भाग्य न बने. आप जो कुछ भी कर सकते हैं, वो सब इस जीवन में होना ही चाहिए. अगर उसे होना है, तो इसके लिए जिस बुन्यादी माहौल की जरूरत है, वो ये है कि आप खुद के स्वभाव से एक प्रसंद इंसान हैं. समय क्या है? Still on, let's do it. Thank you.